सोचो अगर आप एक बिलियनर होते तो क्या करते? अपनी फेवरेट स्पोर्ट्स कार खरीदते, अलग अलग जगहों पर घूमने जाते, बहुत सारे luxury ब्रांड से शॉपिंग करते। एंड I am sure कि अगर इनमें से कुछ नहीं करते तो एटलीस्ट मुंबई में एक छोटा सा घर तो जरूर बनाते। पर चलो इन सारी चीजों से बाहर आते हैं, क्योंकि ना आप एक बिलियनर हो और ना ही मैं। लेकिन हाँ, ये जो 7 कंट्रीज मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप इनमें से किसी भी कंट्री में घूमने जाते हो तो आपको एक बिलियनर वाली फील जरूर से आ सकती है, क्योंकि हमारे देश की जो करेंसी है वो इन कंट्रीज की करेंसी से बहुत ज्यादा पावरफुल है। तो जो पहली कंट्री है वो है Indonesia. Indonesia एक ऐसी जगह है जहां पर आपको बहुत सारे हेरिटेज टेम्पल्स और अमेजिंग खाना मिल सकता है, और वो भी बहुत ही सस्ते प्राइस पे। मतलब ये कंट्री घूमने के लिए इतनी पॉकेट फ्रेंडली है कि आप बस थोड़े से पैसे खर्च करके बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंसेस घर लेके आ सकते हो। और जो बहुत ही अमेजिंग चीज मेरे को Indonesia के बारे में लगती है वो है बाली के क्रिस्टल क्लियर वाटर्स, क्योंकि ये मेरे को एक ऐसा एक्सपीरियंस देते हैं ना जो मैं कभी भी भूल नहीं पाता। फिर इसके बाद जो दूसरी कंट्री आती है वो है Vietnam. एक बार जरा सोच के देखो, आप Vietnam में हो और एक luxury एयरबीएनबी के अंदर अपनी जकूजी में बैठकर कोकोनट वाटर पी रहे हो, आपको कैसा लगेगा? एंड you know what, आप ये चीज सिर्फ 2000 रुपए पर नाइट में कर सकते हो। Vietnam एक ऐसी जगह है ना जहां पर आप बहुत ही कम पैसे खर्च करके एक बहुत ही luxury एक्सपीरियंस घर ला सकते हो। और अगर आप Vietnam जाते हो तो वहां पर उनकी जो ट्रेडिशनल वियतनामीज मसाज है उसको जरूर से ट्राई करना। फिर इसके बाद जो थर्ड नंबर पे कंट्री आती है वो है Cambodia. देखो, अगर आप कोई ऐसे व्यक्ति हो जिसको बीच की वाइब बहुत पसंद है तो Cambodia is the place for you, क्योंकि Cambodia में ना आप एक बीच फ्रंट बंगलो पर रह सकते हो और ये आपको इतना सस्ता पड़ेगा जितने पैसे में आप किसी दूसरी कंट्री में जाकर डेली बेसिस पर कॉफी पी जाओगे। एंड बिलीव मी, ये जो बीच फ्रंट बंगलो का एक्सपीरियंस होता है ना, ये बहुत रिलैक्सिंग होता है। और अगर आप Cambodia जाते हो तो वहां पर एंगोर what, जो कि यूनेस्को की एक हेरिटेज साइट है, उसको जरूर से विजिट करना। पर इसके बाद जो चौथे नंबर पे कंट्री आती है वो है Sri Lanka. Sri Lanka एक ऐसी जगह है ना जहां पर देश का हर एक कोना आपको एक अलग कहानी बताता है और आपका खर्च किया गया हर एक रुपया वहां पर बहुत लंबे टाइम तक आप यूज कर सकते हो। क्यों? क्योंकि ये कंट्री इतनी महंगी नहीं है। एक बार जरा सोच के देखो, आप अपने इको फ्रेंडली गेस्ट हाउस के अंदर सुबह को उठते हो और फ्रेश एयर के अंदर आप सिलन टी पी रहे हो, क्या अमेजिंग एक्सपीरियंस होता है। और अगर आप Sri Lanka जा ही रहे हो तो वहां पर सैनिक ट्रेन के अंदर राइड जरूर से लेना, जहां पर आपको कंट्री साइड में बहुत सारी जगह घूमने को मिलेगी। And the best part about Sri Lanka is the thrilling safari, जहां पर आपको लेपर्ड्स, एलिफेंट्स और कई सारे नेचुरल हैबिटेट की चीजें देखने को मिलेगी। अगर आपको अभी तक वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक जरूर से करना। पर इसके बाद जो अगली कंट्री आती है वो है Kazakhstan. देखो, Kazakhstan की जो खास बात है वो है वहां का वास्ट लैंडस्केप। Kazakhstan के अंदर आप बहुत ही कम Indian Rupees के अंदर बहुत अमेजिंग चीजें कर सकते हो, जैसे आप वहां पर लोकल रोड ट्रिप्स कर सकते हो, लोकल डेलिकेसीज को ट्राई आउट कर सकते हो और रात में जो स्टार ग्रेजिंग कजाक स्काई होता है उसके भी मजे ले सकते हो। और अगर आपको यहाँ पर और भी अमेजिंग एक्सपीरियंस चाहिए तो आप एक हेलीकॉप्टर राइड ले सकते हो जो आपको शेरिन कैनन के ऊपर से लेकर जाएगी। अगर आपको जेन्युइनली एडवेंचर पसंद है then Kazakhstan is the place for you. पर इन सब के बाद जो 6th number पे कंट्री आती है उस कंट्री का नाम है Laos. Laos एक ऐसी कंट्री है ना जिसको the land of charm भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर आपको एंशिएंट टेम्पल से लेकर मेकोंग रिवर ये सारी चीजें एक्सपीरियंस करने को मिलेगी। And the best part is कि आपके खर्च करे गए Indian Rupees यहाँ पर इतने वैल्यूएबल होते हैं कि आपको बहुत ही luxury एक्सपीरियंस मिल सकता है बहुत ही कम पैसे खर्च करके। मतलब यहाँ पर बहुत ही कम पैसे खर्च करके आप एक रिवर साइड रिजॉर्ट कर सकते हो। सो अगर आप रॉयल्टी एक्सपीरियंस करना चाहते हो then Laos is the place for you. And इसके बाद last but not the least जो 7th number पे कंट्री आती है वो है Myanmar. Myanmar एक ऐसी कंट्री है जहां पर आपको कलर्स, कल्चर और क्यूजीन ये तीनों चीजें एक्सपीरियंस करने को मिलेगी और वो भी काफी अफोर्डेबल प्राइसेस में। यहाँ पे आप बहुत ही कम Indian Rupees खर्च करके काफी अमेजिंग बर्मीज डेलिकेसीज और कई सारे एंशिएंट टेम्पल्स को एक्सप्लोर कर सकते हो। और अगर आप Myanmar जाते हो तो वहां पर एक एंशिएंट सिटी है बगान, जिसका एक्सपीरियंस आप एक हॉट एयर बलून में बैठकर ले सकते हो। एंड बिलीव मी, ये सारी चीजें Myanmar में बहुत ही अफोर्डेबल है। सो आप वेट किस चीज का कर रहे हो? अपने बैग्स पैक करो, थोड़े से पैसे उठाओ और मेमोरीज बनाने के लिए निकल पड़ो। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना।